नमस्कार दोस्तों मैं उमेश अर्मा चार्ट एनलसीस चैनल पे आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ आज की वीडियों बात करेंगे जैसे कि आपने देखा मार्केट में 1% के आसपस की गिरावट हुई है और क्या ये गिरावट आगे भी जारी रहेगी वो मैं दोस्तों आज की वीडियो में डिस्कस करना चाहता हूँ साथ सा बताऊंगा टेलिग्राम चैनल पे हमने मंडे को ही सैलिंग बता दी थी और मंडे को ही हमने वीडियो में भी बताया था कि आप position shot में बना सकते हैं क्योंकि एक gap देखने को मिला है तो उसके according लेकर आज देखेंगे तो हमने जो recommend करा था आपको 700-750 पे recommend करा था 16700-750 पे position shot में बना सकते हैं और अगर आज की बात करेंगे तो आज low बन चुक है 16484 की आसपस का low देखने को भी मिल गया है तो कहना जाऊँगा दोस्तों कि यहाँ पर आपको buying करने चाहिए अभी shot करने चाहिए उसके उपर मैं दोस्तों आज की वीडियो में discuss करना चाहूँगा तो वीडियो काफी special है शूर से लेके आखिर तक जूड देखेगा चैनल को अगर आपने subscribe नहीं करा है तो चैनल को subscribe जूब करेगा तो यहाँ पर हम देखते हैं और अगर आप देखेंगे तो आज की nifty की closing हुई है वो यह 16605 के आसपास की 16605 के आसपास nifty जो है वो close करा ह है और अगर हम अभी sgx देखेंगे तो वो भी इसी रेट के आसपास चल रहा है तो अब हमें किस तरीक से ट्रेट प्लाइन करना चाहिए उसके बारे में discuss करूंगा क्योंकि काफी लोगों की calls भी आ रहे हैं और यह जाना चाहरे है कि निफ्टी में अब क्या करें क्योंकि हर जगा लेवल बन रहा है जैसे 500 गासपस भी एक सपोर्ट था वो ब्रेक हुआ बट वहां से मार्केट ने फिर से बाउंस बैक करा तो कहना चाहूंगा दोस्तों आपको कि अभी ओवरॉल अगर मार्किट की बात करें तो मार्किट वीक है अब ओवरॉल क्यों क्या रीजन इंचे अब उसको कहना चाहता हूँ अभी जो निफ्टी है ना वो काम करेगा ट्रॉट ड्रैवर की तरह जैसे ट्र ड्रेवर होता है दिन में सोता है रात को चलता है तो यहाँ पर निफ्टी आपको देखने को मिलेगी तो इंच्छा गासा मुनाफफा देखने को मिलेगा बट दूसरी बात यह है कि अगर आपके against market open होता है gap up या gap down के साथ अगर आपने कोई भी direction में trade मनाया है हो और आपके against open होता है तो वहाँ पर नुकसान के भी chances आपको देखने को मिलेंगे at the money पे trade करिए और risk से ना डरिए ऐसा नहीं है आप सोचें कि भी अकल कुछ हो जाएगा तो हम क्या करेंगे ऐसा नहीं है market overall week है आप market में किसी भी rate पे आप अपनी position short में बना सकते है और घबरानी की बात नहीं है दोस्तो आपका rate भी आएगा वो क्यों वो मैं discuss करना चाहूँ है यहाँ आप देखेंगे स्क्रीन पे तो यह nifty का चार्ट है और यह spot market का चार्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ तो ज market ने यहाँ पे close करा है तो यह support के resistance का काम करेगा यह support अब बन चुगा है resistance तो market जो है आप किसी भी rate पे अगर आप देखेंगे 16,650 पे आप चाहे तो position short बना सकते है 16,750 के आप position short बना सकते है 16,750 के आप position short बना सकते है किसी भी rate पे shot करिएगा क्योंकि इसका जो target है एक और market दुबारा से जो इसका low बनाता 16,250 के आप उसका वो test करने जुरूर आएगा क्योंकि यहाँ पे लग रहा है कि एक बार double bottom के आप पैटन जूर बनेगा और एक नया support भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा क्योंकि past में जब भी जिस तरीके से chart react कर रहा है मैं उसकी बा बहुत ही अच्छा यहाँ पर आपको एक support देखने को मिला और यहीं पर क्या हुआ gap down opening के बाद market ने क्या कर रहा है एक low बनाया 16,250 के आसपास का market वापिस गया और यहाँ पर जाके इसने क्या कर रहा एक अपना resistance ले लिए यह support है अब वो resistance में convert हो चुका है तो यहाँ पर क किसी भी rate पर आपको market मिल रहा है तो यहाँ पर अपनी position क्या कर सकते हैं इस जगा पर position shot बना सकते हैं और इदर अगर आप position shot बनाएंगे तो SL आप यहीं कहीं रख सकते हैं और एक वार यह जो 16,250 का level है वो एक वार जरूर आपका touch करेगा तो वहाँ पर हो सकते double bottom pattern मिले या फिर एक नए support की तरह यह काम करेगा मैं थोड़ा सा advanced चल रहा हूँ क्योंकि क्या होता है जब आप technical analysis करते हैं या फिर आप stock market में काम करते हैं तो आपको future की prediction करनी चीए past का data देखके आप future predict करते हैं वही चीज़ दोस्तों मैं आपको कैनी क्योशिश कर रहा हूँ अब ऐसा कहीं बार हो चुका है काफी ज़्यादा charts में देखने को मिला है तो इसके accordingly भी अगर हम देखेंगे इस level के accordingly जो distance है तो उसका target वैसे जो बनता है 16,000 अगर मैं बात करू बना है उसके accordingly बनता है तो मैं कहना चाहूंगा घबरानी की बात नहीं है अगर मालो आप 16,550 पॉजिशन शौट बनाते हैं और मार्केट क्लोज गयाता है 16,620 अगर आम देखेंगे तो यहाँ भी घबरानी की बात नहीं है आपका वही मेरे rate से 100.00 उपर चल रहा है इंट या फिर में इंटर डे में जो मेरी position है उसको मैं square up करके next day मैं क्या करतो हो नई position मना लेता हूं क्योंकि क्या है आपको पता है क्योंकि जब आप trade करते हैं तो कहीं ना की डर होता है पैसे जाने का डर होता है उस वाई से कहीं लोग क्या position carry नहीं कर पाते है एक्चुल में क् मार्केट करने नहीं दे रहा वहीं पर क्या होता है कि अगर मार्केट वापी से जाके नीचे close करता है तो वहां पर पोजिशन कर सकते हैं sell की position पट इसने आपके against position लाके खड़ी कर दी तो वहां से थोड़ा वो डरिंगे तो मार्केट की चाल होती है और मार्केट का trap होता ह जिसमें आपको फसाया जा रहा है कई वहर ऐसा होता है आपको पता है कि मेरा target यह है और आप ना target तक जाई नहीं पाते है पहले अपना profit book कर लेते हो क्यों क्या reason है उसका क्योंकि market आपको करने ही देता जो price आपको इस तरीके से manipulate करता है कि आपको समझी नहीं आता price आपके against करेगा आपका target आपको पैसा कमाने नहीं देखा इसलिए मैं कहता हूँ थोड़ा से जिद्धी हो के चलो जिद्धी होने का मलब है कि आपको पता है मेरा SL क्या है तो मैं SL जब मेरा कटेगा तो ही निकलूंगा ठीक है मेरा SL तक लुकसान 5000 हो सकता है आज अभी मेरा लुकस है ना उस पर स्टिक रही है और यही नहीं थोड़ी वो मुवमेंट से फोन मिलाना चालू कर देंगे या फिर आप घवरा जाएंगे ऐसा या आप ना ट्रेडर नहीं बन पाएंगे तो मेरे साफ से पोजिशन मनाईए आपको जो जी चीज़े बता रहा हूं ये ग्याप के देखने को मिलेगा फिर आप मालनों आपने कोई ट्रेडर बनाया सेलिंग का हंडेट पॉइंट से फिप्टी पॉइंट सापके अगेंस्ट आगया आपने क्या पोजिशन गाड़ दी आपने कल बनाऊंगो पोजिशन या देखता हो कल क्या होगा और अगले दिन 500 पॉइं यहां पे रिस्क लिमिटेट है तो थोड़ा बहुत रिस्क लोग और काफी लोगों ने रिस्क लिया पैसा बनाया है आज भी स्क्रीन शॉट आए हमरे पास क्योंकि हमने पूडिशन मनवाई थी उसके बारे बात करूंगा यहां पर चेक करेंगे हमने टेलीग्रम चैनल प मैं आपको बता देलता हूं जब इसका रेट चल रहा था निफ्टी का 16,750 रुपे के आसपस चल रहा था तो बोला था कि पूजिशन शॉट करिए और स्टॉप्लस लगाईए अप 16,835 रुपे यह एक ट्रेड हमने बताया था और इस ट्रेड के बाद क्या हुआ मार्केट ने जो क्लोस करा 16,800 के आसपस क्लोस करा 785-800 के आसपस हुआ क्या वो मैं आपको बताता हूं यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो 15 रुपे से हमारा SL बचाता और बोला था कि पूजिशन करी कर सकते हैं और अगले दिन क्या हुआ खुला ही गाप डाउन तो काफ हम देते हैं अपने प्राइवेत चल्रॉप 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 बिलता है दूस्तों को स्टुडंक को जितने हैं उनको में स्टूडंग को स्टुडंट अगर देखेंग तो काफी मैसरी समने करें टोरेंन फार्म होगowd गया। इसके साथ रे मेंट है निफ्टी का सपोर्ट अब बताया था 16-520 का है उसके बाद थोड़ा वह नीचे आया था बड़ वापिस से उपर जाके क्लोज हो गया वह कही बाद नहीं इसके लावा एंटी पीसी का मैसेज करा था उसमें बीरी शरायमी बना था 30 के चार्ट पे डिलाएंस बोला हुँ है बहुत सारे स्टोवात हैं यूज यहाँ पर टैलिग्र Phillips चैनल पे और हमारा पॉलीक चैनल भी र 54 ईसस्रा वह सकते हैं यह हमारा किया पॉलीक को भी आप veter कर पड़ेगा लिंक इसका डिस्क्रिप्शन पर या तो सर्च करें चार्ट अनैलिसिस या फिर इसका लिंक के वीडियो की डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा महाँ पर यह पुब्लिक चैनल फ्री में आप हमारा जॉइन कर सकते हैं तो यह जो चीजें दोस्तों मैं आपको बता देखो रिस्क है तो साथने रिवाट भी है और देखो क्या होता है जो पंतरा पांसो का मैं अटको टार्गेट दे रहा हूँ वो ऐसे नहीं दे रहा हूँ वो मैं दे रहा हूँ टेकनीकल यह बहुत ज़ादा अगर आप देखेंगे टेकनीकल के इसाफ से तो इस एरिया को कोई पत्थर की लकीई नहीं होती बट एटलिस हम ज़्यादा कुछी कह रहे हम कहरे हैं बस थाउजन पैं नीचे मारकेट ओवर आ जाए यहां से तो हमारे जो टार्गेट से वो अचीव हो जाएंगे जो हमने रिक्यमडेशन अठारा दोस्तों प्यास पर्स करी है हाला कि करें दोस्तों यह नहीं होता कि हमारे टार्गेट है मैंटर यह करता कि पैसा कि लिए कमा है आपने पंदरा सो दो जार पे नेगल गए और उस बंदे ने बीस एजर पे कमाया तो वह यह दोस्तों जो आप अने उसको मानना भी बहुत ज़्यदा ज़िदूरी है और वो मान तब ही सकते हैं, उसके स्टिक तभी हो सकते हैं, जब आपका confidence level बहुत higher होगा, तो इसलिए मैं कहता हूं दोस्तो, technical analysis बहुत depth में आपको सीखना पड़ेगा, उसकी बहुत back testing करनी पड़ती है, उसके लिए हमने course design कर रहा है, वो मैं आपको दिखा देता हूं दोस्तो, हमारा course है, technical analysis का, वो आप हमारी website से purchase कर सकते हैं, website है chartanalysis.co.in, अगर आप इस तरीका का technical analysis सीखना चाहिए, जिसमें candlestick, chart pattern indicator, dow theory, elite theory, time frame का combination, demand supply, psychology सिखाया जाता है, तो आप हमारा 7999 वाला technical analysis का course purchase कर सकते हैं, इसकी fees जल्दी बढ़ने वाली है, तो यहाँ पे ये direction based trading के लिए बहु 12 साल का technical analysis में experience है, वो सारी चीज़े दोस्ते इसमें सिखाई है, 14 साल मुझे मार्केट में होगे, technical analysis पढ़ाते हूं, मुझे 11-12 साल हो चुके हैं, और काफी time से मैं technical analysis कर रहा हूं, जितना भी मेरा experience है, वो सारा मैने इसमें भरा हुआ है, तो कहना चाहूँगा, काफी फोन आ रहे हैं, वो कैरें, जो option में trade बनाया था, अच्छा, हमने का, क्या trade बनाया था, ये trade बनाया था, अच्छा, इसको पता है, अपके ट्रेड बनाया, उनको pay off क्या है, उनको pay off तक नहीं पता, कि में को कौन से strike की call खरीद नहीं है, और market यहां चले जाएगा, अगर मा क्याता हूं कि आप option सीख लो, option की knowledge बहुत ज़्यादा जरूरी है, ये भी course है हमारे पास, ये आपको पढ़ेगा दोस्तों, 11,000 वेगा, जिसमें 59 वीडियो है, थोड़ा लेंदी है, 59 का course है, इसको भी आप download कर सकते हैं, इसमें option chain, option Greeks, option की strategies, उसके pre-offices, सारी चीरे दोस्त PDF भी आपको मिलेगी, और सासा कहना चाहूंगा, कोई भी doubt है, कोई भी कहले है, तो नीचे मेरा number है, उस पर contact कर सकते हैं, तो आप अगर एक अच्छे trader बढ़ना चाहिए, तो दोस्तों, आप study करिए, study करना बहुत जरूरी है, और अगर आप सोचे कि मैं कुछ पढ़ूंग तो रोज कुछ ना कुछ नया सिखाता है, तो वही चीज हम अपने, जो संडे के webinar है, उसमें discuss करते हैं, तो मेरे सासे दोस्तों सीखे, बहुत अच्छा time है सीखने का, और अगर आप अपनी accuracy 70% करना चाहते हैं, तो दोस्तों ये course जूर purchase करिएगा, सासा कहना चाहूंगा द किस तरीके से काम कर सकते हैं, क्या stop loss रख सकते हैं, किस तरीके से trade plan करें, सारी चीजे बताई हैं, घबराने की जोट नहीं है दोस्तों, आप trade जो करें, निफ्टी में काफी लोग कह रहें कि मैं निफ्टी में trade नहीं करूंगा, market volatile है, अरे भया, अभी तो पैसा कमाने का time ह तो वो ही मैं कहा हूँ, market में वास आप कमाएंगे, जब market consolidate हो जाएगा, जब moment नहीं होगी, फिर आप option भाय करोगे, तो फिर नुकसान होगा, theta कर नुकसान होगा, premium decay होगा आपका, तो बहुत अच्छी opportunity है दोस्तों, आप trade करिए, तो आशा करूंगा, आज की वीडियो पस पसंद आई होगी, वीडियो पसंद आती है, तो लाइक करे, शेर करे, चैनल को सब्सक्राइब करे, कोई doubt है, कोई query है, तो नीचे देगे number पर contact कर सकते हैं, आज के लिए पस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद,